स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? हाँ, आई होप आप सब अच्छे होंगे और घर पे बैठ कर जम कर पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है जो class 9 science में आ, आ रहा है, जिसका नाम है विद्युत परिपथ, Electric Circuit. तो प्रतिरोध और ओम के नियम के सत्यापन के समय हमने विद्युत परिपथ बनाया था। आज हम समझेंगे कि विद्युत परिपथ किसे कहते हैं और उसकी संरचना कैसी होती है। तो यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर एक देखिए संरचना दिख रही है। ये पूरा यहाँ पर एक परिपथ बनाया हुआ है, जिसमें क्या है कि अमीटर लगा हुआ है, ये श्रेणी क्रम संयोजन है, ये प्रतिरोध लगा हुआ है, एक बैटरी लगी हुई है, एक कुंजी या बटन लगा हुआ है, वोल्ट मीटर जो विभवांतर को नापता है, अमीटर जो विद्युत में बहने वाली धारा का माप करता है, और एक सुचालक तार होता है। सुचालक तार वो होता है जिसमें कि धारा का प्रवाह आसानी से हो सके। तो कह सकते हैं कि विद्युत परिपथ यानी कि विद्युत सेल के दोनों अग्रों से जोड़ी गई चालक तारें, मतलब कि यहाँ पे देखिए विद्युत सेल है ये, इसके दोनों प्लस और माइनस, ये दोनों तरफ से जो चालक तारें जब जोड़ी जाती हैं तो प्रतिरोधों में से होकर प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का अखंड मार्ग होता है। मतलब कि जो धारा प्रवाहित होती है उस कहीं पर भी खंडित नहीं होती, टूटती नहीं है। तो ऐसे पूरे अखंड मार्ग को, पूरे पथ को विद्युत परिपथ कहता, कहते हैं। यहाँ पर देखिए हम विद्युत परिपथ इस तरीके से भी कह सकते हैं कि ऐसा पथ जिसमें विद्युत का संचालन हो, मतलब ऐसा पथ जहाँ पर विद्युत या बिजली जो है प्रवाहित हो सके बिना किसी बाधा के, तो उसे विद्युत परिपथ कह, कहते हैं। यहाँ पे आपको डायग्राम दिख रहा है। आप ये जो है पूछा जाता है कि एक बंद विद्युत परिपथ का जो है आप चित्र बनाइए, तो ये बंद विद्युत परिपथ है। खुला विद्युत परिपथ हुआ है जिस जिसमें लाइट जो है ये कुंजी जैसे ये सेल अटैच नहीं किया गया है तो उसे खुला बोलेंगे, क्योंकि सेल नहीं लगेगा तो लाइट नहीं जलेगी, बल्ब नहीं जलेगा। और अगर इसको जोड़ देंगे तो ये बंद विद्युत परिपथ है। देखिए इसमें धारा को मापने के लिए सब चीज़ें मैंने बता दिया, प्रतिरोध भी लगा है और विभवांतर को मापने के लिए वोल्ट मीटर, ये सारे यंत्रों का उपयोग किया गया है और इस तरीके से विद्युत परिपथ हो जो है तैयार होता है। अब हम आगे देखें, यहाँ पर विद्युत परिपथ के घटकों के कुछ चिन्ह होते हैं जिसका उपयोग किया जाता है, उसके बारे में देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर क्या है, विद्युत सेल होता है, ये है जिसमें प्लस और माइनस इस तरीके से विद्युत परिपथ में आपने डायग्राम में देखा है। तो ये चालक के सिरों के बीच विभवांतर को प्रयुक्त करता है, विभवांतर यानी वी को प्रयुक्त करता है। फिर बैटरी, जब एक से ज़्यादा बैटरी लगी हो, ज़्यादा सेल लगे हों तो इस तरीके से दिखाते हैं, ऐसा डायग्राम बनाते हैं। और उसके बाद ये चालक के सिरों के बीच अधिक क्षमता वाला विभवांतर दिखाता है, तो इस तरीके से इस तरीके अधिक सेल का साइन ये होता है। फिर खुली टेप कुंजी या प्लग, प्लग को जब खुला हुआ रहता है तो इसको ऐसे दिखाते हैं, मतलब ब्रैकेट बनाकर दोनों साइड ऐसे ये रो कर देंगे तो खुला है।
ये दोनों, ये चालक तार के सिरों के बीच संपर्क तोड़कर विद्युत प्रवाह करता है, ठीक है। और बंद टेप कुंजी, यानी कि जब कुंजी बंद रहती है तो यहाँ बीच में डॉट बना देते हैं, तो ये क्या करता है, चालक तार के दोनों सिरों के बीच संपर्क स्थापित करके विद्युत प्रवाह कर देता है। जैसे स्विच बंद कर देंगे तो धारा का प्रवाह होने लगता है। उसके बाद क्या है, तोड़ तार, तोड़ तार इस तरीके से दिखाते हैं, ये विभिन्न घटकों को परिपथ में संयोजित करता है। इसके बाद अगला साइन जो है वो देख लीजिए। अगली साइन है कि एक दूसरे के ऊपर से जाने वाले चालक तार, इस तरीके से इसका ड्राइंग दिखाते हैं। यहाँ पे चालक तारों को एक दूसरे के ऊपर से जाते हुए जब दिखाया जाता है तो इस तरीके का साइन बनाते हैं। और फिर विद्युत बल्ब ये है, जब परिपथ बनाते हैं तो ऐसा डायग्राम बनाते हैं। जब विद्युत धारा के प्रवाहित होने की जांच करना हो तो ये जब अप्रकाशित रहे, मतलब ये वाला ऊपर वाला जब अप्रकाशित रहता है तब धारा का प्रवाह नहीं होता है, और जब प्रकाशित हो जाता है तो धारा का प्रवाह होता है। विद्युत प्रतिरोध, विद्युत प्रतिरोध को इस तरीके से यहाँ पे आपने कई बार देखा होगा, दिखाते हैं, मतलब परिपथ में जो जाने वाली विद्युत धारा है उसको कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है। और प्रतिवर्ती प्रतिरोध को इस तरीके से दिखाते हैं, जितना प्रतिरोध चाहिए उतना बदल कर प्रतिरोध में जितनी ज़रूरत हो प्रतिरोध को उतनी ही धारा का प्रवाह करना हो तो इस इस प्रतिवर्ती प्रतिरोध का प्रयोग करते हैं। ये प्रतिरोध नियंत्रक भी होता है, ऐसा भी कह सकते हैं। इसके बाद अमीटर मैंने बताया था, अमीटर मतलब कि धारा में धारा का मापन करता है परिपथ में, इसे श्रेणी क्रम में जोड़ना चाहिए। और वोल्ट मीटर होता है, ये समांतर क्रम में जोड़ा जाता है और ये क्या करता है, विभवांतर का माप करता है। तो इस तरीके से कुछ vidhyut paripath जब बनाया जाता है तो ये सारे साइन और इन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। तो I hope आपको इतना समझ में आ गया कि vidhyut paripath क्या होता है, उसके डायग्राम कैसे होते हैं, उसमें किन किन यंत्रों का उपयोग होता है और उसकी साइन या चिन्ह कैसा होता है। पूरा Video देखने के धन्यवाद। अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। आपका दिन शुभ हो।